नमस्कार दोस्तों, देश में आई भयानक covid crisis को लेकर मैंने अपने आप से एक सवाल पूछा कि मैं इस YouTube channel का कैसे इस्तेमाल कर सकता हूं लोगों की ज्यादा से ज्यादा मदद करने में, क्या बेस्ट तरीका रहेगा। ये वीडियो उसी सवाल का जवाब है। आज के दिन देश भर के हॉस्पिटल्स में सख्त कमी है हॉस्पिटल बेड्स की, oxygen की, वेंटिलेटर्स। तो आप लोगों को इस वर्स्ट केस सिनेरियो के लिए प्रिपेयर्ड रहना पड़ेगा कि अगर आपके परिवार में, आपके दोस्तों में किसी को covid 19 हो जाता है तो चांसेस हैं कि उन्हें कोई हॉस्पिटल बेड ना मिले। ऐसे केस में आपको मजबूरन उन्हें घर पर ही रखना पड़ेगा और घर पर ही उनकी treatment करनी पड़ेगी। इस वीडियो में मैं आपको covid 19 की home treatment समझाना चाहूंगा step by step. In the worst case scenario अगर आपको कोई हॉस्पिटल बेड नहीं मिल पाता है या कोई डॉक्टर्स नहीं मिल पाते हैं कंसल्ट करने के लिए। ऑब्वियसली मैं खुद कोई डॉक्टर नहीं हूं, मैंने मेडिसिन नहीं पढ़ी है, इसीलिए इस वीडियो के लिए मैंने स्पेशली कंसल्ट किया a team of professional doctors को, जिन्होंने मुझे गाइडलाइंस बताई स्टेप बाय स्टेप कि क्या करना चाहिए घर पर covid 19 को ट्रीट करने के लिए। तो जो उन्होंने मुझे डिटेल में एक्सप्लेन किया है वही मैं आपको आज के इस वीडियो में बताना चाहूंगा। सबसे पहली चीज, एक वायरल व्हाट्सएप फॉरवर्ड बहुत फैला हुआ है आज के दिन, जो बताता है कि अगर आप कैम्फर, अजवाइन और लौंग को इनहेल करोगे तो आपके oxygen लेवल्स ऊपर चले जाएंगे और ये covid की treatment में आपकी मदद करेंगे। ये चीज कंप्लीट फेक न्यूज है, इससे आपको कोई मदद नहीं मिलेगी। तो प्लीज ये व्हाट्सएप फॉरवर्ड में दी गई इंफॉर्मेशन को मत ट्राई करना, ये आपकी हेल्थ के लिए हानिकारक हो सकता है उल्टा। ये समझ लिया तो अब साइंटिफिकली प्रूवन टेक्निक्स देखते हैं जो एक्चुअली में covid 19 की treatment में मदद करती हैं। अगर आपके घर में कोई covid 19 का विक्टिम है तो पहले उन्हें आइसोलेट कीजिए। आइसोलेट करने के बाद उन्हें मॉनिटर करना जरूरी है। मॉनिटरिंग इक्विपमेंट की जरूरत पड़ेगी आपको यहां पर। कौन सी इक्विपमेंट? सबसे पहले एक पल्स ऑक्सीमीटर, एक छोटा सा डिवाइस है जो उंगली पर लगता है, कुछ हजार रुपए में आता है। ये oxygen सैचुरेशन को मेजर करता है। इसके अलावा एक थर्मोमीटर टेम्परेचर मेजर करने के लिए, ग्लव्स उस इंसान के लिए जो केयर करेगा covid 19 के विक्टिम की, मास्क हर किसी को पहना होना चाहिए, garbage disposal bags, hand sanitizers और हो सके तो एक सेपरेट टॉयलेट covid 19 के मरीज के लिए। जिस रूम में covid 19 के विक्टिम रहेंगे वहां पर आप फैंस को ऑन रखिए और खिड़की खुली रखिए। वेंटिलेशन बहुत जरूरी है। ये सारी चीजें इसलिए करी जा रही हैं ताकि इंफेक्शन और लोगों तक ना फैले। लेकिन थर्मोमीटर और पल्स ऑक्सीमीटर ये दो मेन मॉनिटरिंग के डिवाइसेस रहेंगे जिससे आप covid 19 के पेशेंट को मॉनिटर करोगे। जब भी आप इन्हें इस्तेमाल करो, इन्हें वाइप करना मत भूलना एक कपड़े से, ताकि ये इनकी जो रीडिंग्स आएंगी वो हमेशा एक्यूरेट हो। एक सिंपल सी टेबल बना लीजिए डेटा रिकॉर्ड करने के लिए, कंप्यूटर पे एक्सेल पे बना सकते हैं या फिर हाथ से भी लिख सकते हैं किसी पेपर पर। तीन चीजों को आप मेजर करेंगे हर छह घंटे में, oxygen सैचुरेशन, पल्स और थर्मोमीटर से आ रही टेम्परेचर की रीडिंग। oxygen सैचुरेशन को पहले आप बैठते वक्त मेजर कीजिए और उसके बाद एक मिनट तक एक्सरसाइज करने के बाद बैठिए, खड़ी होइए एक मिनट तक और उसके बाद मेजर कीजिए। अगर oxygen सैचुरेशन पेशेंट की 94% से ज्यादा है तो कोई बात नहीं है चिंता की।
ये नॉर्मल है, हॉस्पिटलाइजेशन की भी जरूरत नहीं है। अगर oxygen सैचुरेशन 92% से 94% के बीच में है तो इसे हर 4 घंटे में मेजर करने लग जाइए, और अगर ये 92% से नीचे आ जाती है तो ये मैं नेक्स्ट स्टेप में बताऊंगा क्या करना चाहिए। दूसरी तरफ टेम्परेचर को भी हर 6 घंटे में मेजर करना है। अगर फीवर है तो पैरासिटामोल आप दे सकते हैं, 1 ग्राम पैरासिटामोल हर 6 से 8 घंटे में, डिपेंडिंग अपॉन द फीवर. इस सिचुएशन में पेशेंट की हाइड्रेशन बहुत जरूरी है, तो इंश्योर कीजिए कि सफिशिएंट पानी पीने लग रहे हैं पेशेंट यहां पर। और इसी सिचुएशन में पेशेंट की मदद करने के लिए इनहेल्ड स्टेरॉइड्स जैसे कि बुडेसोनाइड भी दिए जा सकते हैं, ट्वाइस डेली 800 mcg की डोज। ये स्टेरॉइड अक्सर एरोसोल की पैकेजिंग में आते हैं और इन्हें इनहेल करने के लिए एक स्पेसर की जरूरत होती है। एक स्पेसर ऐसा दिखता है, अस्थमा में अक्सर इस्तेमाल किया जाता है ये। अब नेक्स्ट सिनेरियो पर आते हैं, अगर oxygen सैचुरेशन 92% से कम हो जाती है तो ऐसे केस में अगर हॉस्पिटल बेड अवेलेबल है तो आपको हॉस्पिटल में भर्ती करा देना चाहिए। जो दवाइयां और स्टेरॉइड्स इस केस में दिए जाने चाहिए पेशेंट को वो हैं ये डेक्सामेथासोन 6 मिलीग्राम्स पर डे या फिर इसका कोई भी equivalent steroid, prednisone 40 milligrams, methyl prednisolone 30 milligrams या फिर हाइड्रोकॉर्टिजीन 150 मिलीग्राम्स। इनमें से कोई भी एक दिया जा सकता है और इससे फर्क नहीं पड़ता कि किस तरीके से स्टेरॉइड को प्रिपेयर किया गया है। रात को जब पेशेंट बेड पे सोएंगे तो उन्हें बोलना प्रोन पोजीशन में सोएं, यानी पेट के बल लेट कर सोएं, कुछ इस तरह से। ये एक बहुत ही सिंपल लेकिन साइंटिफिकली प्रूवन तरीका है oxygen सैचुरेशन को इंक्रीज करने का। इस वीडियो को देखिए।
See the oxygen saturation level. When I was sitting, it was 95 and below 95. As soon as I lie down in prone posture, it's currently 93, and start deep breathing I've been doing. Just observe how it changes rapidly. Pronal breathing. See, it moved from 93, 94 level to 99 in just about 1 minute pronal deep breathing.
इसके अलावा इस सिनेरियो में फिर से पैरासीटामोल का इस्तेमाल कीजिए फीवर में, सफिशिएंट हाइड्रेशन मेंटेन रखिए और पैसिव लेग मूवमेंट्स कीजिए पेशेंट की, यानी उनका पैर पकड़ के इस तरह से अलग-अलग पोजीशंस में रखिए ताकि उनकी सर्कुलेशन सही रहे। ज्यादा देर तक बेड पे लेटे रहने से सर्कुलेशन में इफेक्ट ना आए। और इसी सिनेरियो में दोस्तों आपको oxygen सप्लीमेंट करने की भी जरूरत पड़ेगी घर पर, तो इंतजाम करिए कहीं से oxygen लाने का। और नेजल कैन्यूला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये एक डिवाइस है जो नाक पर लगता है, ट्यूब सी है, जो कि oxygen को फ्लो करने में मदद करती है oxygen सिलेंडर से पेशेंट की बॉडी में। 2 टू 4 लीटर्स पर मिनट के फ्लो रेट को आप मेंटेन कर सकते हैं। कम से शुरुआत कीजिए और 6 लीटर पर मिनट तक के रेट तक आप जा सकते हैं।
As long as oxygen saturation patient में 92% से ऊपर रहे तो। और ऑब्वियसली जब oxygen सैचुरेशन बढ़ेगी पेशेंट में, पेशेंट ब्रेथलेस फील नहीं करेगा और उसका रेस्पिरेटरी रेट यानी कितनी सांसें ले रहा है वो पर मिनट 24 पर मिनट से नीचे चले जाएगा, तो आप कह सकते हो कि इंप्रूवमेंट आ गई है पेशेंट में, पेशेंट की हेल्थ इंप्रूव होने लग रही है। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता और oxygen सैचुरेशन 90% से भी नीचे चली जाती है, ऐसे केस में हॉस्पिटल बेड मिले तो काफी अच्छा है, क्योंकि हॉस्पिटल बेड में मूव करना काफी जरूरी है। अगर नहीं मिले, हॉस्पिटल बेड नहीं अवेलेबल है, तो सेम ट्रीटमेंट को घर पर जारी रखिए। जो ड्रग्स की क्वांटिटी बताई थी उतनी ही क्वांटिटी में ड्रग्स देते रहिए। oxygen फ्लो रेट को इस केस में बढ़ाया जा सकता है 6 लीटर पर मिनट से लेकर 10 लीटर्स पर मिनट तक। अगर oxygen सैचुरेशन 90% से नीचे ही रहता है उस पूरे समय के लिए स्टेरॉइड्स को जारी रखिए, प्रोन पोजिशनिंग को मेंटेन रखिए। पेशेंट में इंप्रूवमेंट तब आएगी जब oxygen सैचुरेशन 92% से ऊपर जाएगा और साथ ही साथ पेशेंट को सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं होगी, ब्रेथलेस फील नहीं होगा और रेस्पिरेटरी रेट 24 ब्रेथ्स पर मिनट से कम होगा। कुछ ड्रग्स और स्टेरॉइड्स की मैं यहां पर लिस्ट देना चाहूंगा जिन्हें इस्तेमाल नहीं करना है। एक टाइम पर लोगों को लगता था कि ये यूजफुल है, लेकिन बाद में जितने भी रिसर्च पेपर्स आए उन्होंने बताया कि ये यूजफुल नहीं है। Remdesivir का जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था, इसके बहुत ही स्पेसिफिक यूज केसेस हैं। आज तक कोई भी साइंटिफिक रिसर्च ये प्रूव नहीं कर पाई है कि फॉर श्योर ये covid 19 के खिलाफ मॉर्टेलिटी रिड्यूस करने में मदद करती है, यानी इसको लेने से आपके चांसेस कम हो जाएंगे मरने के, ऐसा नहीं होगा। बस कुछ रिसर्च ने यह बताया है कि मे बी remdesivir मदद करता है ड्यूरेशन ऑफ इलनेस को कम करने में अगर उसे सही टाइम पर दिया जाए तो। जितनी हाइप इस ड्रग की बनी हुई है कि शॉर्टेज होने लग रही है, लोग ब्लैक मार्केटिंग करने लग रहे हैं, रियलिटी में इसका यूज ऑलमोस्ट यूजलेस है ये ड्रग। लेकिन जो बाकी स्टेरॉइड्स मैंने आपको बताया वो एक्चुअली में मदद कर रहे हैं treatment. तो ये जितनी भी home treatment की स्टेप्स मैंने आपको बताई, इन सब में एडवाइजेबल है अगर आपके लिए पॉसिबल है तो कम से कम पेशेंट की एक इनिशियल असेसमेंट करा लीजिए किसी हॉस्पिटल या क्लिनिक में डॉक्टर से, कि डॉक्टर को पहले पता हो कि इस, इस पेशेंट को ये ये चीजें हैं, इसकी वजह से ये ये चीजें नहीं करनी चाहिए। क्योंकि कई बार क्या होता है, जैसे मैंने रेकमेंड किया ये, ये जो पोजीशन थी पेट के बल लेटने की, अब कोई प्रेग्नेंट है तो उन्हें ऑब्वियसली ये नहीं करना चाहिए, किसी को स्पाइन में कोई प्रॉब्लम है तो उन्हें ये नहीं करना चाहिए। तो हर पेशेंट अलग होता है, कोई पहले से अगर प्रॉब्लम्स होती हैं तो उसके बेसिस पे कुछ छोटे मोटे चेंजेस होते हैं treatment में जो कि सिर्फ डॉक्टर ही बता सकता है। इसलिए एक इनिशियल असेसमेंट कराना काफ़ी एडवाइजेबल है। अगर वो पॉसिबल नहीं है तो किसी डॉक्टर या nurse का कम से कम एक ओवरसाइट ही मिल जाए फोन कॉल के थ्रू या वीडियो कॉल के थ्रू, वो भी अच्छा रहेगा। बाकी सैनिटाइजिंग, फिजिकल डिस्टेंसिंग, मास्किंग, ये सब चीज़ें प्रैक्टिस करते रहिए, स्पेशली अगर आपके घर में कोई covid 19 का मरीज है, और वैक्सीनेशन को प्रमोट कीजिए।
एक चीज जरूर मैं यहां पर बताना चाहूंगा, वैक्सीनेशन एक प्रिवेंशन का तरीका है, कोई क्योर नहीं है। vaccine कोई दवा नहीं है कि अगर आपको covid 19 हो गया तो वो vaccine लेने से वो क्योर हो जाएगा covid 19, कोई treatment का प्रोसीजर नहीं है। अगर आपको covid 19 के symptoms हैं तो आपको vaccine नहीं लेनी चाहिए। इंतजार कीजिए जब तक symptoms चले नहीं जाते, उसके बाद आप vaccine ले सकते हैं, क्योंकि vaccine में आप बेसिकली अपने इम्यून सिस्टम को ट्रेन करते हैं डिजीज से लड़ने के लिए। लेकिन अगर आपका immune system already under stress है, क्योंकि आपको एक्चुअली वो डिजीज ऑलरेडी हो रखा है, तो उस ट्रेनिंग की क्या जरूरत जब वो डिजीज एक्चुअली में हो रहा है, तो आपको वो ट्रेनिंग फिर किसी काम की नहीं रहेगी, आपकी मदद नहीं करेगी वो ट्रेनिंग। और एक और चीज, क्योंकि ट्रेनिंग में कुछ समय लगता है तो vaccine लेने के बाद एक्स्ट्रा कॉशियस रहिए, ज्यादा सोशल डिस्टेंसिंग, अच्छे से हैंड वॉशिंग, सैनिटाइजिंग प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि vaccine लगने के एकदम बाद अगर आपको डिजीज हो जाए तो भी आपकी बॉडी के लिए काफी मुश्किलें होंगी, क्योंकि फिर से ट्रेनिंग है इम्यून सिस्टम के लिए और उसके ऊपर से आप एक्चुअल डिजीज भी ले आते हो, तो ज्यादा स्ट्रेस पड़ता है इम्यून सिस्टम पर। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो जरूरत पड़ने पर काम आए। इस वीडियो को सेव कर लीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स, फैमिलीज, relatives के साथ, ताकि सब प्रिपेयर्ड रह सकें वर्स्ट केस सिनेरियो के लिए। अगर इस वीडियो से किसी एक इंसान की भी जान बचती है तो मैं इसे सक्सेसफुल मानूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।